नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। कूच बिहार हिंसा में चार लोगों की गई जान, ममता बनर्जी बोली इस्तीफा दे amit shah. जी हां, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए शनिवार को चौथे चरण के मतदान के दिन कूच बिहार जिले से हिंसा की खबरें भी सामने आई। कूच बिहार जिले में शनिवार को स्थानीय लोगों के हमले के बाद केंद्रीय पुलिस बल ने कथित तौर पर गोलियां चलाईं, जिसमें चार लोगों की जान चली गई है। ऐसा आरोप है कि स्थानीय लोगों ने बल के जवानों की राइफलें छीनने की कोशिश की। पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि यह घटना शीतलकुची में हुई जब मतदान चल रहा था। उन्होंने बताया कि प्रारंभिक रिपोर्टों के अनुसार एक गांव में बल के जवानों पर हमला किया गया, जिसके बाद उन्होंने गोलीबारी की, जिसमें चार लोग मारे गए। आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने इस घटना को लेकर पश्चिम बंगाल के सीतलकुची विधानसभा क्षेत्र में मतदान केंद्र संख्या 126 में मतदान स्थगित करने का आदेश दिया है। आपको बता दें कि इस घटना को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी दुख जताया, तो वहीं पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने लोगों से शांत रहने की अपील की। महाराष्ट्र में कोविड 19 वैक्सीन की कमी के चलते प्राइवेट सेंटर हुए बंद। उद्धव सरकार के मंत्री नवाब मलिक ने कहा, केंद्र जल्द से जल्द उपलब्ध करवाए वैक्सीन। जी हां, कोरोना महामारी को लेकर महाराष्ट्र दूसरे अन्य राज्यों की अपेक्षा सबसे ज़्यादा इसकी चपेट में है। इस महामारी को रोकने के लिए सरकार की तरफ से हर संभव मदद किया जा रहा है और कदम उठाया जा रहा है ताकि इस महामारी को रोका जा सके। इसके बाद भी राज्य में कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। इसी बीच महाराष्ट्र से खबर है कि कोरोना के रोकथाम के लिए सरकार की तरफ से युद्ध स्तर पर लोगों को वैक्सीन दी जा रही है। इसी बीच महाराष्ट्र में कोरोना वैक्सीन की कमी के चलते राज्य के प्राइवेट सेंटर बंद हैं। कोरोना की वैक्सीन की कमी को लेकर उद्धव सरकार में कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने मीडिया से बातचीत में कहा कि महाराष्ट्र में वैक्सीन की कमी है। हमारी क्षमता एक दिन में 6 से 7 लाख वैक्सीनेशन करने की थी। पिछले 4 दिनों से वैक्सीन की कमी के कारण निजी केंद्र बंद हो गए। कई जिलों में वैक्सीन का कार्यक्रम बंद है। केंद्र सरकार जल्द से जल्द वैक्सीन उपलब्ध करवाए। अमित मालवीय ने प्रशांत किशोर का ऑडियो चैट रिलीज कर कहा, ममता बनर्जी के चुनावी रणनीतिकार ने मानी हार, पीके बोले पूरी बातचीत जारी करिए। जी हां, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए चौथे चरण का मतदान हो रहा है। इसी बीच भारतीय जनता पार्टी के IT cell के हेड अमित मालवीय ने क्लब हाउस ऐप के कुछ लीक ऑडियो चैट रिलीज किए, जिसमें चुनाव रणनीतिकार प्रशांत किशोर कुछ पत्रकारों के साथ बातचीत कर रहे हैं। इस ऑडियो क्लिप में प्रशांत किशोर कथित तौर पर यह कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पश्चिम बंगाल में बहुत लोकप्रिय हैं और तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ गुस्सा है।
अमित मालवीय द्वारा लीक की गई इस बातचीत में प्रशांत किशोर कथित तौर पर यह कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि देश भर में उनके आसपास एक पंथ है, लोगों को उनमें भगवान नजर आता है। पश्चिम बंगाल में हिंदी बोलने वाले लोग उनके कोर वोटर्स हैं। राज्य सरकार के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है और PM Modi बंगाल में बहुत ही लोकप्रिय हैं, इसमें कोई शक नहीं है। किशनगंज पुलिस स्टेशन के थानेदार अश्विनी कुमार छापेमारी करने गए थे पश्चिम बंगाल, बदमाशों ने पीट पीट कर मार डाला। जी हां, आपको बता दें कि बिहार के सीमावर्ती जिले किशनगंज से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक किशनगंज पुलिस स्टेशन के थाना प्रभारी अश्विनी कुमार की पश्चिम बंगाल में बेरहमी से पीट पीट कर उनको मार डाला गया। इस घटना को मॉब लिंचिंग का मामला बताया जा रहा है। घटना की सूचना पर पुलिस प्रशासन में हड़कंप मच गया है। किशनगंज एसपी ने इस घटना की पुष्टि की है। बताया जा रहा है कि थानेदार अश्विनी कुमार बाइक चोरी के मामले में छापेमारी करने पश्चिम बंगाल के पंजीपाड़ा थाने के पंतारापरा गांव में गए थे। मिली घटना के मुताबिक एक गांव में एक वांटेड अपराधी छिपा हुआ था, जिसे पकड़ने के लिए किशनगंज के थानेदार अश्विनी कुमार चौबे गए थे, लेकिन उन पर वहां गांव वालों ने लाठी डंडों से पीट पीट कर उनको हमला किया और उन, जिसके कारण उनकी जान चली गई। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा, पर्याप्त डोज हो और उम्र सीमा हटा दी जाए तो हम पूरी दिल्ली को दो तीन महीने में वैक्सीनेट कर देंगे। जी हां, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शनिवार को कहा कि अगर हमारे पास पर्याप्त खुराकें हों और उम्र सीमा को हटा दिया जाए तो हम पूरी दिल्ली को दो से तीन महीने के अंदर वैक्सीनेट कर सकते हैं। वर्तमान में हमारे पास सात से दस दिन की वैक्सीन है। हमें उम्र सीमा हटा देनी चाहिए और वैक्सीनेशन को बढ़ाना चाहिए। उन्होंने कहा कि कोई लॉकडाउन नहीं होगा, नई पाबंदियां जल्द ही लागू की जाएंगी।